Hello, good morning student. कल मैं आपको बतलाई थी जैव प्रक्रम का पोषण और श्वसन के बारे में, है ना? न्यूट्रिशन एंड रेस्पिरेशन के बारे में थोड़ी थोड़ी जानकारी दी थी। अब इस चैप्टर को और आगे हम लेके बढ़ रहे हैं। एक एक कोशिकीय जीव की पूरी तरह पर्यावरण, यहाँ पर देखिए कल यहाँ तक हुआ था श्वसन तक, है ना? आज हम नेक्स्ट लाइन पढ़ेंगे। एक एक कोशिकीय जीव की पूरी तरह पर्यावरण के संपर्क में रहती है। एक एक कोशिकीय जीव, एक कोशिकीय जीव जो होते हैं पूरी तरह पर्यावरण के संपर्क में रहती है। अतः इन्हें भोजन ग्रहण करने के लिए या गैसों का आदान प्रदान करने के लिए या वर्ज्य पदार्थ के निष्कासन के लिए कोई खास अंग की आवश्यकता नहीं होती है, यानी कोई स्पेशलिस्ट उसके पास ऑर्गन नहीं होता है। लेकिन जब जीव के शरीर का आकार बढ़ता है तथा शारीरिक अभिकल्प अधिक जटिल होता जाता है, तब क्या होता है? बहुकोशिकीय जीवों में सभी कोशिकाएँ अपने आसपास के पर्यावरण के सीधे संपर्क में नहीं रहती हैं। अतः साधारणतः विसरण सभी कोशिकाओं की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकता है, है ना? एक कोशिकीय जीव है, जैसे अमीबा है, पैरामीशियम है, यूग्लीना है, क्लेमाइडोमोनस है, तो ये एक कोशिकीय जीव जो है वह पूरी तरह पर्यावरण के संपर्क में रहते हैं। इनके लिए मतलब किसी भी तंत्र के लिए, किसी भी प्रोसेस के लिए कोई खास अंग नहीं होता है। भोजन ग्रहण करने के लिए, चाहे गैसों का आदान प्रदान करने के लिए, चाहे एक्सक्रीशन के लिए, चाहे रेस्पिरेशन के लिए, किसी भी चीज के लिए इनका अलग से अंग नहीं होता है, है ना? आवश्यकता नहीं होती है। लेकिन जब हमारा बहुकोशिकीय जीव रहेगा, है ना, और शरीर का जब आकार बढ़ता है तब शारीरिक अभिकल्प अधिक जटिल होता जाता है। तब क्या होगा? अब बहुकोशिकीय जीवों में सभी कोशिकाएँ अपने आसपास के पर्यावरण के सीधे संपर्क में नहीं रहती हैं।
हमारे शरीर को, है ना, हमारे शरीर में जितने भी अंग हैं वो खास ऊतकों से बने हुए होते हैं। हर ऊतकों का अलग-अलग एक स्पेशल कार्य होता है, है ना। उनका अलग-अलग कार्य विशिष्ट ऊतक विशिष्ट कार्य के लिए बने होते हैं और उनमें कई कोशिकाएं रहती हैं। तो इन सभी कोशिकाओं अपने सीधे संपर्क में नहीं रहती हैं, अतः साधारण विसरण सभी कोशिकाओं की आवश्यकताओं को पूर्ति नहीं कर सकता। कर सकता है? नहीं कर सकता है। विसरण के में हमारी कोशिकाओं की आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर सकता है, क्योंकि बहुकोशिकीय जीव में कितने जटिलताएं भरी हुई हैं, सब तंत्र के लिए अलग-अलग अंग बने हुए हैं जो कि एक कोशिकीय जीव में नहीं है। पहले भी हम देख चुके हैं कि बहुकोशिकीय जीवों में विभिन्न कार्यों को करने के लिए भिन्न-भिन्न अंग विशिष्टकृत होते जाते हैं। हम इन विशिष्टकृत ऊतकों से तथा जीव के शरीर में उनके संगठन से परिचित हैं। अतः इनमें कोई आश्चर्य नहीं है कि भोजन तथा ऑक्सीजन का अंतर्ग्रहण भी विशिष्टकृत ऊतकों का कार्य है। परंतु इससे एक समस्या पैदा होती है कि यद्यपि भोजन एवं ऑक्सीजन का अंतर्ग्रहण कुछ विशिष्ट अंगों द्वारा ही होता है, द्वारा ही होता है, परंतु शरीर के सभी भागों को इनकी आवश्यकता होती है, है ना। बहुकोशिकीय जीवों में विभिन्न कार्य करने के लिए विभिन्न विभिन्न अंग होते हैं, तो आप लोग को पता है विभिन्न विभिन्न अंग होते हैं और सभी अंग स्पेशलाइज्ड होते हैं। ऐसा नहीं कि जो अंग पाचन में काम करेंगे वह श्वसन में करेंगे, जो अंग श्वसन के लिए है वो उत्सर्जन के लिए करेंगे, ऐसा नहीं होता है। अलग-अलग तंत्र के लिए अलग-अलग अंग होते हैं जो कि उसके स्पेशलाइज्ड होते हैं। इन सब विशिष्टकृत ऊतकों से, है ना, स्पेशलिस्ट ऊतक जो रहते हैं जिस कार्य के लिए से तथा जीव के शरीर में उनके संगठन से परिचित है। अतः इनमें कोई आश्चर्य नहीं है कि हम भोजन तथा ऑक्सीजन का अंतर्ग्रहण भी विशिष्टकृत ऊतकों का कार्य है। हम लोग जो भोजन ग्रहण करते हैं और ऑक्सीजन का अंतरण का अंतर्ग्रहण करते हैं, भोजन तथा ऑक्सीजन का अंतर्ग्रहण करते हैं, उसके भी विशिष्ट यानी कि स्पेशल ऊतक है और वो उनका कार्य है, है ना, भोजन का अंतर्ग्रहण करना परंतु इससे एक समस्या पैदा होती है कि यद्यपि भोजन एवं ऑक्सीजन का अंतर्ग्रहण कुछ विशिष्ट अंगों द्वारा ही होता है, परंतु शरीर के सभी भागों को इनकी आवश्यकता होती है है ना? शरीर के समूचे शरीर को, माने पूरे शरीर के भागों को, पूरे पार्ट्स को इनकी आवश्यकता होती है भोजन एवं ऑक्सीजन की। लेकिन उसका अंतर्ग्रहण कुछ खास अंग, कुछ विशिष्ट अंगों द्वारा ही होता है। ठीक है? बहुकोशिकीय जीवों में हर अंग के लिए अलग-अलग ऊतक होते हैं और उनका विशिष्ट कार्य होता है जो ऊतक उस अंग के लिए बने हुए होते हैं। इस स्थिति में भोजन एवं ऑक्सीजन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए भी कुछ चाहिए, कोई अंग चाहिए, है ना? भोजन एवं ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने के लिए वहन तंत्र की आवश्यकता होती है। वहन तंत्र क्या करता है? एक जगह से दूसरे स्थान तक, एक स्थान से दूसरे स्थान तक वह वहन का कार्य करता है, है ना? वहन मने परिवहन, परिसंचरण, चलन, वहन का कार्य करता है एक भाग से दूसरे भाग को पहुंचाने में। यानी कि शरीर के सारे भागों को उनकी आवश्यकता होती है और इस स्थिति में भोजन एवं ऑक्सीजन को एक जगह से दूसरे जगह तक ले जाने के लिए वहन तंत्र की आवश्यकता होती है। यह जब रासायनिक अभिक्रियाओं में कार्बन स्रोत तथा ऑक्सीजन का उपयोग ऊर्जा प्राप्ति के लिए होता है, तब ऐसे उप उत्पाद भी बनते हैं, यानी कि ऐसे प्रोडक्ट बनते हैं, ऐसे मटेरियल तैयार होते हैं जो शरीर को की कोशिकाओं के लिए न केवल अनुपयोगी होते हैं बल्कि वे हार्मफुल भी हो सकते हैं, हानिकारक भी होते हैं, है ना। रासायनिक अभिक्रियाओं में कार्बन स्रोत तथा ऑक्सीजन का उपयोग ऊर्जा प्राप्ति के लिए हुआ, ऊर्जा प्राप्ति के लिए होता है, तब ऐसे उप उत्पाद भी बनते हैं, यानी कि ऐसे प्रोडक्ट तैयार होते हैं, प्रोडक्ट भी बनते हैं जो शरीर की कोशिकाओं के लिए अनुपयोगी होते हैं, है ना। साथ साथ हानिकारक होते हैं। इनका हमारे शरीर में रहना जरूरी नहीं रहता है, बल्कि इनको शरीर से निकालना ही महत्वपूर्ण हो जाता है।
और वे हानिकारक पदार्थ का शरीर से बाहर निकलना, ऐसे अपशिष्ट पदार्थ को शरीर से बाहर निकलना या अनुपयोगी पदार्थ को शरीर से बाहर निकालना अति आवश्यक हो जाता है। और इस प्रक्रम को हम उत्सर्जन कहते हैं। इस प्रक्रम को हम उत्सर्जन या एक्सक्रीशन कहते हैं, है ना। अपशिष्ट पदार्थों को शरीर से बाहर निकालना अति आवश्यक हो जाता है और इस प्रोसेस को हम, इस प्रक्रम को एक्सक्रीशन या उत्सर्जन कहते हैं। बहुकोशिकीय जीवों में शरीर अभिकल्पना के मूल नियमों का पालन किया जाता है, तो उत्सर्जन के लिए भी विशिष्ट ऊतक विकसित हो जाएगा। इसका अर्थ है कि परिवहन तंत्र की आवश्यकता अपशिष्ट पदार्थों को कोशिका से इस उत्सर्जन ऊतक तक पहुंचाने की भी होगी, है ना। बहुकोशिकीय जीवों में शरीर अभिकल्पना के मूल नियमों का पालन किया जाता है, तो उत्सर्जन के लिए भी विशिष्ट ऊतक विकसित हो जाएगा। उत्सर्जन के लिए भी विशिष्ट अंग होंगे और विशिष्ट अंग के लिए विशिष्ट ऊतक होंगे, है ना। उनके लिए भी एक अलग अंग होंगे उत्सर्जन तंत्र के लिए। जैसे श्वसन तंत्र के लिए अलग अंग है, पाचन तंत्र के लिए अलग अंग है, परिवहन तंत्र के लिए अलग अंग है, तो उत्सर्जन के लिए भी अलग अंग होंगे, अलग अंग अंग तंत्र होंगे जिनमें कई अंग होंगे। तो परिवहन तंत्र की उत्सर्जन के लिए तो विशिष्ट ऊतक विकसित होगा। इसका अर्थ यह है कि परिवहन तंत्र की भी आवश्यकता अपशिष्ट पदार्थों को कोशिका से इस उत्सर्जन ऊतक तक पहुंचाने की भी होगी, है ना। इसकी आवश्यकता परिवहन तंत्र की भी आवश्यकता अपशिष्ट पदार्थों को कोशिका के इन उत्सर्जन ऊतक तक पहुंचाने का कार्य वो भी होगा। हम जीवन का अनुरक्षण करने वाले आवश्यक प्रक्रमों के बारे में एक एक करके विचार करते हैं, है ना। हमारे जीवन में हमारे लाइफ का जो अनुरक्षण करने वाले या तो मेंटेन करने वाले, मेंटेनेंस वाले जो आवश्यक प्रोसेस है, आवश्यक प्रक्रम है, उसके बारे में एक एक करके हम विचार करेंगे। जैसे बतलाए, कल ही बतलाए, पोषण, श्वसन, परिवहन, उत्सर्जन, है ना, और भी हैं। तो एक एक प्रक्रम के बारे में हम लोग और आगे पढ़ते जाएंगे।
अभी छोटा सा प्रश्न है, हमारे जैसे बहुकोशिकीय जीवों में ऑक्सीजन की आवश्यकता पूरी करने में विसरण क्यों अपर्याप्त है? हमारे जैसे बहुकोशिकीय जीवों में ऑक्सीजन की आवश्यकता को पूरी करने में विसरण क्यों अपर्याप्त है? सबसे पहले तो है कि विसरण की क्रिया, विसरण ये हमारे एक कोशिकीय जीवों के लिए है, है ना। एक कोशिकीय जीवों में विसरण की क्रिया होगी और बहुकोशिकीय जीवों में ऑक्सीजन की आवश्यकता पूरी करने में विसरण अपर्याप्त रहेगा, क्योंकि बहुकोशिकीय जीवों की संरचनाएं, है ना, संरचनाएं काफी सुसंगठित और सुव्यवस्थित होती है। इनके एक एक अंग के, एक एक तंत्र के कई अंग होते हैं, ऊतकें होती हैं, कोशिकाएं होती हैं, जिनका के विसरण के द्वारा ऑक्सीजन पूर्ण नहीं किया जा सकता है, है ना। एक कोशिकीय जीव में पूरी तरह से पर्यावरण के संपर्क में रहती है और भोजन ग्रहण करने के लिए, गैसों का आदान प्रदान करने के लिए या वर्ज्य पदार्थ के लिए निष्कासन के लिए कोई विशेष अंग की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए उसमें विसरण संभव है। लेकिन हमारे बहुकोशिकीय जीवों में सभी कोशिकाएं आसपास के पर्यावरण के सीधे संपर्क में नहीं रह सकती हैं और हमारा शरीर बहुकोशिकीय जीवों में विभिन्न कार्य को करने के लिए भिन्न भिन्न अंग हैं, अलग अलग अंग स्पेशलाइज्ड है, है ना, जिनको की पूर्ति नहीं हो सकता है। विसरण हमारे लिए उपयुक्त नहीं है, वह हम लोगों के लिए अपर्याप्त है, यानी कि बहुकोशिकीय जीव के लिए अपर्याप्त है। विशिष्टकृत ऊतकों से तथा जीव के शरीर में उनके संगठन से परिचित है। भोजन तथा ऑक्सीजन का अंतर्ग्रहण भी विशिष्टकृत ऊतकों का कार्य है, परंतु इनमें एक समस्या पैदा होती है। तो इतना की आवश्यकता नहीं है, बस हम इतना ही लिखेंगे कि बहुकोशिकीय जीवों में सबसे पहले बहुकोशिकीय जीवों में सभी कोशिकाएं अपने आसपास के पर्यावरण के सीधे संपर्क में नहीं रह सकती हैं और बहुकोशिकीय जीवों में विभिन्न कार्य करने के लिए भिन्न भिन्न अंग होते हैं और उनका अलग अलग कार्य होता है और विशिष्ट ऊतकों द्वारा बने होते हैं, ठीक है। और एक कोशिकीय जीव पूरी तरह पर्यावरण के संपर्क में रहती है। इनमें किसी भी कार्य करने के लिए पोषण, श्वसन, किसी भी कार्य करने के लिए खास अंग, विशेष अंग की आवश्यकता नहीं होती है।
ठीक है? सेकेंड क्वेश्चन, कोई वस्तु सजीव है, इसका निर्धारण करने के लिए किस मापदंड का उपयोग करें? कोई वस्तु सजीव है, इसका निर्धारण करने के लिए हम अणुओं की गतियों के मापदंड पर हम उसका उपयोग करेंगे कि जब वस्तु सजीव है तो उनके अणुओं में गतियाँ निरंतर होते रहती हैं। उनमें गति, अणुओं की गति निरंतर होते रहती है, चाहे हम सोए हों, चाहे हम चुपचाप बैठे हों, तो आँख बंद करके लेटे हो, जिस अवस्था में भी रहेंगे वह अणुओं की गतियाँ कंटिन्यू चलती रहेगी, निरंतर चलती रहेगी। अणुओं का रुकना, गतियों का रुकना हमारा सजीव, अब अणुओं की गति रुकेगी तो वह सजीव भी निर्जीव हो जाएगा, है ना। तो इसका मापदंड हम रखते हैं अणुओं की गतियों का लगातार चलना, निरंतर उनका चलना, यही मापदंड है। थर्ड है कि किसी जीव द्वारा किन कच्ची सामग्रियों का उपयोग किया जाता है। किसी जीव द्वारा किन कच्ची सामग्री का उपयोग किया जा सकता है? कच्ची सामग्री का उपयोग पेड़ पौधे, स्वपोषी वनस्पति, वृक्ष पौधे, वेलों कच्ची सामग्रियों का उपयोग करते हैं। जड़ से खनिज लवण ले रहे हैं और जल H2O जमीन से और वातावरण से, पर्यावरण से कार्बन डाइऑक्साइड ले रहे हैं। पत्तियों द्वारा क्लोरोफिल, हरित लवक जिन्हें कहते हैं, है ना, उन कच्ची सामग्रियों का उपयोग करते हैं। किसी जीव द्वारा किन कच्ची सामग्रियों का उपयोग किया जाता है, है ना, स्वयं स्वपोषी पेड़ पौधे, वनस्पति कच्ची सामग्रियों का उपयोग करके अपना भोजन बनाते हैं। चौथा है कि जीवन के अनुरक्षण के लिए आप किन प्रक्रमों को आवश्यक मानेंगे? तो जीवन के अनुरक्षण के लिए किन प्रक्रमों को आवश्यक मानेंगे? कोई भी प्रक्रम जीवन के अनुरक्षण के लिए कम नहीं है, सभी का होना प्रोसेस, सभी प्रक्रम का होना आवश्यक है। श्वसन, पोषण, उत्सर्जन, परिवहन, संचरण, है ना, सभी का होना, सभी प्रोसेस का होना जरूरी है। और जीवन के अनुरक्षण के लिए हम सबसे पहले इन चारों प्रक्रम को आवश्यक मानेंगे, है ना। तो ये रहा हमारा ये पाठ तक छोटे छोटे प्रश्न उत्तर। और अब है आगे धीरे एक एक करके हम अनुरक्षण करने वाले आवश्यक प्रक्रमों के बारे में हम एक एक करके पढ़ेंगे। तो वो है पोषण। हम स्टार्ट करेंगे पोषण से, है ना। ये क्वेश्चन के बारे में और जैसे कुछ जानना है तो आप पूछेंगे तो और मैं बतलाऊँगी, लेकिन ऐसे बस यही है, है ना। बहुकोशिकीय जीवों में ऑक्सीजन की पूर्ति विषण क्यों पर्याप्त है या कोई वस्तु सजीव है इसका मापदंड क्या है, और जानना चाहेंगे तो मैं और डिटेल में इसको बता सकती हूँ, ठीक है। तो पोषण थोड़ा सा आज बतला देती हूँ पोषण के बारे में। जब हम टहलते हैं या साइकिल की सवारी करते हैं तो हम ऊर्जा का उपयोग करते हैं। उस स्थिति में जब हम कोई आभासी क्रियाकलाप नहीं कर रहे हैं, हमारे शरीर में क्रम की स्थिति के अनुरक्षण करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती है। वृद्धि, विकास, प्रोटीन संश्लेषण आदि में हमें बाहर से भी पदार्थों की आवश्यकता होती है। यह ऊर्जा का स्रोत तथा पदार्थ जो हम खाते हैं वही हमारा भोजन है, है ना। हम कुछ भी करते हैं, हम टहल रहे हैं या जा रहे हैं या आ रहे हैं या साइकिल चला रहे हैं या चला रहे हैं, कुछ भी करते हैं तो हमको ऊर्जा का उपयोग तो करते ही हैं। ऊर्जा का उपयोग हम करते हैं। बिना ऊर्जा का तो हमारा शरीर नहीं चलता है। चाहे हम दौड़ें, चाहे हम साइकिल चलाएँ, चाहे हम जॉगिंग करें, कुछ भी करें, तो उस स्थिति में हमको ऊर्जा का उपयोग करना ही करना है। ऊर्जा की आवश्यकता पड़ती है हमारे शरीर में क्रम की स्थिति के अनुरक्षण करने के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती ही है। वृद्धि होती है, उसका विकास, प्रोटीन संश्लेषण आदि में हमें बाहर से पदार्थों की आवश्यकता होती है। हम जो भोजन करते हैं, है ना, जो भी हम भोजन कर रहे हैं तो बाहर से ही भोजन कर रहे हैं ना। जो भी ऊर्जा ले रहे हैं हम बाहर से ले रहे हैं। हम वनस्पति जो भी पेड़ पौधा साग सब जो भी चीज खा रहे हैं तो हम उसको बाहर से पदार्थ को हम ले रहे हैं, अंतर्ग्रहण कर रहे हैं। यह ऊर्जा का स्रोत तथा पदार्थ जो हम खाते हैं वही हमारा भोजन कहलाता है। हम जो भी खाते हैं, ऊर्जा का स्रोत तथा पदार्थ जो हम खाते हैं वह हमारा भोजन है। जैसे हम चावल, दाल, सब्ज़ी जो भी खाते हैं तो हम कार्बोहाइड्रेट के रूप में खा रहे हैं, प्रोटीन के रूप में खा रहे हैं, खनिज लवण, साग सब्ज़ी, है ना, सब के रूप में हम खा रहे हैं। लेकिन हम कहाँ से खा रहे हैं? हम बाहर से खा रहे हैं, बाहर के ही पदार्थ को खा रहे हैं। जो ऊर्जा का स्रोत हमको मिल रहा है वह बाहरी पदार्थ से ही मिल रहा है, है ना, और वही हमारा भोजन है। अब है कि सजीव अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं। सजीव अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं, अब हम पढ़ेंगे सजीव अपना भोजन कैसे प्राप्त करते हैं, इसके बारे में कल नेक्स्ट क्लास में हम आप लोग को बतलाएँगे। तब तक के लिए इतना ही रहने देते हैं। Okay, bye, thank you.